राधी राधी दोस्तों कैसे हैं आप सब हमारे यूटीब चैनल के एस्तरी राधी किष्णा सिंगार में आपका स्वागत है हिंदू सास्त्रों में माननेता है कि किसी भी व्यक्ति को अपने मोक्ष की प्राप्ति इशर्व के आसिरवास से ही होती है ऐसा कहा जाता है कि अगर भगवान की क्रपा हमारे पूजा घर पर बन जाती है तो इससे अच्छी और बड़ी आबाद क्या होती है यह बात तो हम सभी जानते हैं कि हर घर में ही एक पूजा घर जरूर होता है हर घर में पूजा घर की स्थापना इसलिए की जाती है जिससे कि हम हर रोज भगवान की अराधना करें उन्हें प्रसन्न कर सकें पूजा घर में भी कुछ बातों का खास क्या लखना पड़ता है जिसकी बहुत चरुरत होती है आज हम आपको वही कुछ बातों के बारे में जानकारी देंगे पता दें की घर के पूजा घर में कुछ मूर्टियों को नहीं रखना चाहिए इन मूर्टियों को रखने से घर में सुक्षम्रिज्य और सकारत में पूर्जा का प्रभाकम हो जाता है कौन सी मूर्थियां अपने मंदिर में नहीं रखनी चाहिए आज अपने इस वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं जोतिश वास्तू के अनुसार सूरे पत्र सनी देव की मूर्थी घर के मंदिर में नहीं रखनी चाहिए सास्तों में सनी देव की पूजा घर के बाहर किसी मंदिर में ही करने का विधान है इसलिए सनी देव की मूर्टी को घर में नहीं लाना चाहिए यदि इनकी पूजा करना चाहते हैं तो आप जहां सनी देव का मंदिर हो वहाँ पूजा करें या पीपल की पेड़ के नीचे सनी दिव की पूजा करें चोटिसा सवर पास्तु के अनुसार राहु केतु की मूर्ती को भी घर में नहीं लाना चाहिए इनकी पूजा अचनक करने और इन्हें प्रसंद करने से जीवन के सब कष्ट दूर हो जाते हैं लेकिन इनकी मूर्ती घर में लाने से हम इनसे जुड़ी नकारत्म पूजा को भी घर ले आते हैं इसलिए इनकी पूजा घर से बाहर किसी मंदिर में ही करनी चाहिए पास्तु सास्त और जोतिक शास्तर के अनुसार भगवान नट्राज की मूर्ती को भी घर के मंदिर में पूजा स्थल में नहीं लाना चाहिए इनकी स्थापना घर के पूजा स्थल में करना निशेत माना गया है वैसे तो भगवान नट्राज की मूर्ती देखने में आकरशक लगती है लेकिन इसे घर में पूजा स्थल पर रखने से बचना चाहिए भगवान नट्राज को शिप का रुद्रू रूप माना जाता है यानि शिप का यह रूप शिप के क्रोधित अवस्था का है नट्राज की मूर्थी को घर में लाने से असांती फैलती है सुख शांती का वातर परन खतम हो जाता है भगवान शिप का अपतार माना जाता है वास्तु सास और जोटि सास के नुसा भगवान नहीं रखनी चाहिए घर के मंदिर में स्थापित भगवान शिप का अपतार माना जाता है साथ ही इसे मंदिर में तो भूल कर भी स्थापित नहीं करना चाहिए ऐसी माननता है कि भैरफ तंत्र विज्जा के देपता है और इनकी पूजा घर से बाहर भैरफ देप के मंदिर में ही करनी चाहिए घर में नहीं करनी चाहिए क्योंकि इनकी पूजा पूरे बिधी विधान से की जाती है और घर में यह करना संभव नहीं होता इसी प्रकार माता काली की पूजा के भी बहुत नियमों बिधी विधान होते हैं इसी लिए माता काली की भी पूजा घर में नहीं करनी चाहिए और माता काली मादुर्गा का क्रोधित रूप है इस कारण से भी उनकी पूजा घर में नहीं करनी चाहिए आपको माता काली की पूजा करनी है तो मादुर्गा की मूर्ती घर में लगा कर उनकी पूजा करें क्योंकि मादुर्गा और माकाली एक ही होती है वास्तु सास और जोचे सास के अनुसार इस बात का ध्यान जरूर रखें कि घर में भगवान की पीड दिखाती हुई मूर्ती या चित्र नहीं रखना चाहिए इसे अशुमाना जाता है और इससे घर में रहने वालों के लिए दुर्भाग्य आता है उनके बनते काम बिगड़ने लगते हैं घर में भगवान की युद्ध करते हुए या राक्षस को मारते हुए दिखाने वाली मूर्ती या तस्वीर नहीं रखनी चाहिए इसे भी रोद्र सवरूपी माना जाता है इससे दर्शन करने वालों की घर में संकट आते हैं उन्हें आर्थिक तंगी और सारेदिक कष्ट हर प्रकार की परिशानियों का सामना करना पड़ता है घर में खंडित मूर्ती या भगवान का फटा हुआ चित्र नहीं रखना चाहिए वास्तोवा जो चिस्तोनों की हिसाफ से ही यह अशुमाना चाहता है उमीधा आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूले हमारी वीडियो को अपने मित्रों रिस्तेदारों में जाह से अधर शेयर करें ताकि वह भी इससे लाप राक्त कर सकें हमारे और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल के साथ बने रही है और इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलने थैंक्स फर वाचिंग राधे राधे